मंजिल मिल ही जाएगी भटकते ही सही, मंजिल मिल ही जाएगी भटकते ही सही, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त रवि कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने English YouTube channel English platform by Ravi sir पर। दोस्तों आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो noun पर क्लास नंबर 22 होगी। इससे पहले हमने दोस्तों 21 क्लासेस को अपलोड किया हुआ है। अगर आप लोगों ने किसी भी कारण से उन क्लासेस को नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और सबसे पहले उन क्लासेस को देखें। साथियों आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो रहेगी noun से रिलेटेड subject verb agreement पर। साथियों agreement हर किसी के बीच होता है, राइट। बिना agreement के जीवन नहीं चलता। तो ठीक इसी तरीके से, ठीक इसी तरीके से इंग्लिश भी बिना agreement के नहीं चलती। और ये जो agreement होता है साथियों वो होता है आपके सब्जेक्ट, आपके सब्जेक्ट और एक बड़े ही प्यारे से वर्ड के साथ जिसको हम कहते हैं वर्ब। क्या कहते हैं साथियों? वर्ब, वर्ब नहीं वर्ब, राइट। तो सब्जेक्ट एंड वर्ब के बीच में एक agreement होता है, राइट, जिसके चलते हमारी जो इंग्लिश है वो आगे बढ़ती है। और एक भी एग्जाम आपको ऐसा नहीं मिलेगा, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें subject verb से क्वेश्चन ना पूछा जाए, क्योंकि subject verb agreement, subject verb agreement आपके हर टॉपिक के अंदर होता है। तो यहाँ पर जो है दोस्तों वो हम देखेंगे कि noun में subject verb agreement किस तरीके से होता है। इसी का जो दूसरा नाम होता है साथियों, जो आपकी बुक्स हैं वो दिखाते हैं subject verb कॉन्कॉर्ड। क्या दिखाते हैं साथियों? Subject verb concord. तो हमारी वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए चलते हैं अपनी पाठशाला की तरफ मस्ती के साथ में, बिंदास तरीके से हंसते हुए मुस्कुराते हुए। आओ दोस्तों, हमने कहा सब्जेक्ट और वर्ब। अब देखो दो चीजें हमारे पास है अभी, एक तो है सब्जेक्ट, ध्यान से समझना है भाई पहले, एक तो है दोस्तों आपका सब्जेक्ट और जो दूसरा है वो है साथियों यहाँ पर वर्ब, सब्जेक्ट एंड वर्ब। अब जो सब्जेक्ट होता है साथियों वो या तो कोई noun हो सकता है या कोई प्रोनाउन हो सकता है, ये हम सभी जानते हैं, राइट। अब देखो प्रोनाउन को तो आप पहचान ही लेते हो कि भी सिंगुलर है या प्लूरल है, राइट। लेकिन बात यहाँ पर आती है साथियों noun की। भी कोई भी जो noun होता है मेरे प्यारे दोस्तों, कोई भी जो noun होता है वो अपने नेचर से हमेशा सिंगुलर होता है। कोई भी noun अपने नेचर से हमेशा सिंगुलर होता है और अगर हमें इसको प्लूरल करना है तो हम इसके साथ में एस और ई एस को सफिक्स करते हैं और हमें मिलता है ये noun प्लूरल noun.
ठीक है भाई, ये बात आप जान चुके हो। कोई भी सब्जेक्ट जो होता है, सॉरी जो कोई भी noun होता है वो नेचर से हमेशा सिंगुलर होता है और उसको प्लूरल अगर हमें बनाना है तो उसके साथ में सब एस और ई एस का हम प्रयोग करते हैं। और जो आपकी वर्ब होती है साथियों, वर्ब जो भी आपकी होती है वो नेचर से हमेशा भाई प्लूरल होती है। यस, कोई भी आपकी वर्ब है वो नेचर से प्लूरल है, चाहे आप किसी भी वर्ब को ले लीजिए, गो, कम, स्पीक, राइट, सब की सब वर्ब्स नेचर से प्लूरल होती है। और अगर इसको हमें सिंगुलर बनाना है तो भाई इसके साथ में फिर एस और ई एस का हम प्रयोग करते हैं और ये बनती है दोस्तों सिंगुलर वर्ब। देखो कितना इस कितनी प्यारी सी बात है कि noun आपका नेचर से सिंगुलर, वर्ब आपकी नेचर से प्लूरल, लेकिन noun के साथ में सॉरी यूज करें तो noun तो हो जाता है भाई प्लूरल, राइट। जैसे बॉय से बॉयज, गर्ल से गर्ल्स, यानी गर्ल एक लड़की, गर्ल्स ज्यादा, बॉय एक लड़का, बॉयज ज्यादा, मार्कर मार्कर्स, राइट। तो आगे अगर हम बात करते हैं वर्ब की, इसके साथ अगर एस और एस लगाए तो भाई ये बन जाती है आपकी सिंगुलर वर्ब, राइट, ये बन जाती है सिंगुलर। तो आओ दोस्तों यहाँ पर जो subject verb agreement की हम बात करेंगे उसके तहत देखेंगे चीजें किस तरीके से यूज हो रही हैं। यहाँ पर हमने देखा है कि the students of this class is are intelligent. अब हमें तो जो मेल मिलाप है ना दोस्तों वो सब्जेक्ट का वर्ब से यहाँ पर करवाना है, राइट। अब इस तरीके के सेंटेंसेस के अंदर बच्चे बहुत गलतियां करते हैं, इस बहुत गलतियां करते हैं। पहले सेंटेंस को देखें कि किस तरीके से आप यहाँ निकालेंगे कि यहाँ पर भाई सब्जेक्ट कौन है और वर्ब कौन है, राइट। सब्जेक्ट कौन है और वर्ब कौन है, वीडियो को पॉज कीजिए और यहाँ पर सोचने की कोशिश करो साथियों। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने ऐसा किया होगा। यस, आइए दोस्तों यहाँ पर क्या बात है वो जो दे रखी है जहां पर स्टूडेंट कंफ्यूज होता है, उस बात को अभी हम डिस्कस यहाँ करते हैं। यहाँ पर देखिए साथियों, सबसे पहले लिखा है भाई स्टूडेंट्स, ये एक सब्जेक्ट है, यस सब्जेक्ट वन। फिर दिखा, दिखाई दे रहा है साथियों आपको एक बहुत ही प्यारा सा प्रेपोजिशन, राइट, प्रेपोजिशन है। फिर आपको यहाँ पर एक और सब्जेक्ट दिखाई दे रहा है, तो इसको हम कहेंगे साथियों सब्जेक्ट टू। तो बच्चे यहाँ पर गलती क्या करते हैं, इस गलती क्या करते हैं कि ये जो सब्जेक्ट टू होता है ना, क्योंकि ये इस वर्ब के नज़दीक होता है, इस, इस वर्ब के यहाँ पर नजदीक होता है और इसके ही तहत वो वर्ब को चुनते हैं, और इसको हम कहते हैं साथियों एरर ऑफ प्रॉक्सिमिटी। क्या कहते हैं भाई? Error of proximity. Proximity का मतलब होता है नियरनेस, राइट। तो हम नज़दीकी को देखकर वर्ब का चुनाव यहाँ पर करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ध्यान से सुनिए, ऐसा नहीं है। तो आपको यहाँ पर जो वर्ब है ना साथियों, वो चुननी किसकी वजह से है? यस, वो हमें जो फर्स्ट सब्जेक्ट होता है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर वर्ब को चुनेंगे। यस, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर वर्ब को चुनेंगे। अगर ये सब्जेक्ट आपका भाई सिंगुलर है तो यहाँ पर सिंगुलर वर्ब को चुनो। अगर ये सब्जेक्ट आपका दोस्तों प्लूरल है तो यहाँ पर प्लूरल को चुनिए। यानी सब्जेक्ट अगर आपका सिंगुलर है, सब्जेक्ट वन, तो आप यहाँ पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब को चुनो। अगर आपका सब्जेक्ट दोस्तों यहाँ पर प्लूरल है, ठीक है, ये तो था दोस्तों सिंगुलर और ये है आपका यहाँ पर प्लूरल। अगर आपका सब्जेक्ट वन प्लूरल है तो आप यहाँ पर प्लूरल हेल्पिंग वर्ब को चुनो, ठीक है भाई। देखो ये तो है बात एक तरीके से रटने वाली, राइट, ये बात एक तरीके से रटने वाली है बिल्कुल, मैं ये बात आपको पहले से ही बता देता हूँ। अब अगर इसका लॉजिक हम देखें कि आपने कहा कि सर भाई ये सब्जेक्ट वन, ये सब्जेक्ट टू, ठीक है, ये सब्जेक्ट वन, ये सब्जेक्ट टू आपने कहा और हमने मान लिया, ठीक है सर बात कुछ हजम नहीं हो रही, ऐसा क्यों नहीं है यहाँ पर कि इस सब्जेक्ट की वजह से ये वर्ब आए, भाई ऐसा क्यों नहीं है? तो साथियों उस प्रॉब्लम को सोल्व हम यहाँ पर करते हैं। आओ देखिए ध्यान से देखते भी कोई भी प्रेपोजिशन होती है दोस्तों, यस, कोई भी प्रेपोजिशन होती है वो अपने साथ में अपना ऑब्जेक्ट लेकर चलती है। क्या लेकर चलती है साथियों? वो अपना ऑब्जेक्ट लेकर चलती है, राइट। और ये जो ऑब्जेक्ट है वो आपको पता है या तो कोई noun हो सकता है भाई, या फिर कोई भी प्रोनाउन ये हो सकता है, राइट। अब ये जो प्रेपोजिशन है दोस्तों और ये आपका क्या हुआ, ऑब्जेक्ट। तो आपको ये पता है कि भाई जो सब्जेक्ट और वर्ब है ना, उन दोनों का agreement है, ना कि ऑब्जेक्ट और वर्ब का। दोस्तों वर्ब सब्जेक्ट के लिए काम करती है, ऑब्जेक्ट के लिए नहीं। अगर ये शब्द मेरे पास में प्रेपोजिशन है, ठीक है, तो यहाँ पर जो भी noun है, प्रोनाउन है साथियों, वो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नहीं है, राइट। तो एक तरीके से अगर हम देखें तो ये जो सब्जेक्ट टू है ना दोस्तों, ये इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, चाहे ये noun हो चाहे ये प्रोनाउन हो, इसका ये ऑब्जेक्ट है। और इस ऑब्जेक्ट का इस वर्ब से कुछ लेना देना आपस में नहीं होता। तो इसीलिए अगर हम रिवर्स में आते हैं तो हमारे पास में सब्जेक्ट नाम का सिर्फ यही तो प्राणी बचा, ठीक है, और इसी के तहत इस वर्ब का हम यूज करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं साथियों ये चीज आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो आओ बढ़ते हैं। तो आपने देखा the students of this class is are intelligent. अगर आप यहां से देखें तो ये क्लास आपका सब्जेक्ट हो सकता था, राइट, ये क्लास आपका सब्जेक्ट हो सकता था, ठीक है। लेकिन दोस्तों जैसे ही आपने इस प्रेपोजिशन को देखा तो भाई ये जो कुछ भी है ये बन गया इसका ऑब्जेक्ट, और अब इस ऑब्जेक्ट का वर्ब से कुछ लेना देना नहीं है। हम पीछे आए तो भी स्टूडेंट्स, यस, noun के साथ में एस और एस लगाने से प्लूरल noun बनता है। तो स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर आर ही तो ठीक है। यस भाई, बात समझ आई या नहीं आई? चलो आगे बढ़ते हैं। The problem of many students have has been solved, right. तो स्टूडेंट्स आपका सब्जेक्ट हो सकता है, लेकिन जैसे ही आपने प्रेपोजिशन को देखा दोस्तों ऑफ को, यस, अब ऐसा नहीं कि भी ऑफ ही प्रेपोजिशन आए, कोई और भी प्रेपोजिशन आ सकती है। यस, कोई और भी प्रेपोजिशन यहाँ पर आ सकती है दोस्तों। तो ये प्रेपोजिशन होने की वजह से ये जो कुछ भी है ये आपका क्या बन गया दोस्तों, ऑब्जेक्ट, जिसका इस वर्ब से कुछ भी लेना देना नहीं है। तो प्रॉब्लम जो वर्ड हमारे पास बचा दोस्तों पीछे, यही तो क्या है आपका सब्जेक्ट है। तो दिल धड़कने दीजिए भाई। Yes, the problem of many students has been solved, right. Third sentence को अब आपको सोल्व करना है। थर्ड सेंटेंस को दोस्तों आपको सोल्व करना है। The theories of this scientist has have confused us. तो बात तो वही है भाई, ये रही प्रेपोजिशन, ठीक है, ये रही प्रेपोजिशन। तो ये जो कुछ भी है ये इसका क्या है, ऑब्जेक्ट है, जिसका इस हेल्पिंग वर्ब से कुछ लेना देना नहीं है। तो जैसे ही थीरीज को हमने देखा तो थीरीज अपने आप में प्लूरल है। यस, तो आओ भाई करवा देते हैं प्यार दोनों का। The theories of the scientist have confused us, right. अब ये जो कुछ भी होता है साथियों, ये एक फ्रेज बनता है, ध्यान से देखिए, ये जो कुछ भी होता है साथियों प्रेपोजिशन के साथ मिलकर ये एक फ्रेज बनता है जो कि होता है आपका एडजेक्टिव फ्रेज। यस, जो कि होता है साथियों आपका एडजेक्टिव फ्रेज, क्योंकि ये एडजेक्टिव फ्रेज इसे noun की विशेषता बताता है। यस, इस noun की विशेषता ये बताता है, और noun या प्रोनाउन की विशेषता बताने वाले शब्द, उनको क्वालिफाई करने वाला एक शब्द हमेशा एडजेक्टिव होता है। दो या दो से ज़्यादा ऐसे शब्द जिनके अंदर कोई वर्ब या सब्जेक्ट नहीं होता, तो दोस्तों वो एडजेक्टिव फ्रेज होता है, राइट। और दो या दो से ज़्यादा ऐसे शब्द जिनके अंदर सब्जेक्ट और अपना वर्ब होता है तो वो दोस्तों एडजेक्टिव क्लोज होता है, राइट। तो आगे बढ़ते हुए चार सेंटेंसेस हमारे सामने और हैं साथियों, और इनके अंदर जो बात हो रही है वो कुछ अलग तरीके की हो रही है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो concept है वो आपको पूरी तरीके से समझ आ गया होगा। तो आगे हम बढ़ते हैं साथियों, अगले जो हमारे चार सेंटेंसेस हैं भाई वो एक अलग लेवल पर सोल्व होंगे। और ये जो <coughs> लेवल है दोस्तों उसमें आप देखते हैं हमने लिखा है sentences to sentences was were taught. Yes, sentences to sentences was were taught, right. अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, देखो एक noun है, यस आपने देखा है कि दोस्तों एक noun है, ठीक है, और उसके बाद आई है साथियों एक प्रेपोजिशन, राइट। और फिर से आप देख पा रहे हैं कि भी सेम noun का रिपीटेशन हुआ है। यस, सेम noun जो है दोस्तों वो रिपीटिव हुआ है। मैं यहाँ पर सेम noun लिखता हूँ, सेम noun जो है दोस्तों वो रिपीट हुआ है। तो सबसे पहले तो ये चीज़ है, एक चीज़ का आप ध्यान रखें कि ये जो दोनों के दोनों noun हैं, यस ये दोनों के दोनों जो noun है दोस्तों सिंगुलर रहेंगे। यस, ये भी सिंगुलर noun रहेगा और ये भी सिंगुलर noun रहेगा, ठीक है, सिंगुलर noun रहेगा और दोस्तों ये भी सिंगुलर noun रहेगा। अब जब बात दोस्तों सेम ही noun की है, ये भी सिंगुलर noun है, ये भी सिंगुलर noun है, ठीक है, सेम ही noun की अगर बात है आपकी तो भाई फिर जो वर्ब है आपकी वो भी तो इसके अकॉर्डिंग ही रहेगी भाई, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब रहेगी। चाहे आप इस तरीके से कर लीजिए कि noun है फिर वही noun फिर से है, ठीक है, तो वर्ब भी सिंगुलर, noun भी है सिंगुलर और ये noun भी सिंगुलर, ठीक है। या फिर दोस्तों आप ऐसे भी इसको कर सकते हैं कि भी आपकी प्रेपोजिशन है और फिर ये आपका ऑब्जेक्ट बन जाता है जिसका इसे कुछ लेना देना है नहीं, और रिवर्स में आए तो भी ये noun आपका पहले से ही सिंगुलर है, तो इसी के अकॉर्डिंग आप वर्ब को चुनते हो। तो आओ दोस्तों सबसे पहले क्या करना हमें, sentences to sentences was were taught. तो हमें करना क्या है भाई, सबसे पहले तो इसको हटाएंगे, सेंटेंसेस टू सेंटेंसेस, हमें ये पता है कि ये noun सिंगुलर होगा, दूसरा noun भी सिंगुलर होगा, ठीक है, और जब सब कुछ सिंगुलर है तो इस प्यार को मैं क्या नाम दूं, तो दोस्तों सिंगुलर वर्ब यहाँ पर यूज होगी। आगे पेजेस आफ्टर पेजेस या पेज इज आर रेड, तो यहाँ पर तो ठीक है noun, लेकिन यहाँ पर आपका क्या है, प्लूरल है, राइट। तो आप किसको चुनोगे दोस्तों, इसको। Door to doors are is knocked at, right. तो भी सिंगुलर है यहाँ noun, यहाँ पर प्लूरल है क्योंकि ये प्रेपोजिशन है यहाँ, राइट। तो भाई सिंगुलर को ही आप चुनोगे। वर्ड टू या four word is are translated. अब इसको ध्यान से देखें, यहाँ पर जो दोस्तों हम प्रेपोजिशन यूज करते हैं ना, देखो यहाँ पर हमने क्या सेंटेंसेस टू सेंटेंसेस या पेजेस आफ्टर पेजेस या वर्ड टू sorry door to door, right. Word to word नहीं होता दोस्तों, word for word. इस वर्ड के लिए ही वर्ड आता है। Word for word is translated, yes word for word is translated. तो उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों कि आपको बड़ा मजा आ रहा होगा। कुछ सेंटेंसेस चलो मैं और लिखता हूँ, वीडियो को थोड़ी सी लंबी कर देते हैं। अगर दोस्तों आपको हमारे जो प्रयास हैं वो पसंद आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक करें, दोस्तों के साथ में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यही एक ऐसा चैनल है जो आपको यूट्यूब पर सारी की सारी चीज़ें इतनी डिटेल से देता है, राइट। अब साथियों चलते हैं कुछ एक और दायरा लाते हैं अपनी इस क्लास के दौरान, जो है कि subject verb agreement से ही होगा। एक एक दो दो सेंटेंस में लिखूंगा। मैंने लिखा one tenth of five hundred, five hundred students was were present there. ध्यान से देखना है दोस्तों कौन सी वर्ब आप यहाँ पर चुनेंगे, ठीक है। दूसरा मैं सेंटेंस लिखता हूं, one third of the work is are very important. चलो मैं लिख ही देता हूं जल्दी जल्दी, ध्यान से आप इसको सोल्व करने की कोशिश करते रहिए। थर्ड सेंटेंस है one fourth, yes, one fourth of the book has have been read. One tenth of the four hundred, tenth of the four hundred boys was were selected. इस ध्यान से देखो साथियों, one tenth of five hundred students was were present there. अब इसमें क्या है दोस्तों, यहाँ पर बात है अभी फ्रैक्शन की। इस बात क्या है, फ्रैक्शन की। देखो जल्दी से कि भाई कोई भी फ्रैक्शन है यस दोस्तों, क्या यहाँ पर फ्रैक्शन है, फिर है आपका ऑफ, और फिर हमने यहाँ रखा है दोस्तों noun को। यस, फिर हमने रखा है noun को, ठीक है भाई। यस, पहले फ्रैक्शन, फिर ऑफ, फिर रखा है दोस्तों हमने noun को, और उसके बाद आपकी आई है हेल्पिंग वर्ब। क्या ये दोस्तों उसके बाद में आपकी हेल्पिंग वर्ब। अब आपको कुछ नहीं करना इसमें, बहुत ही ईजी काम इसका है। इस noun पर ध्यान रखना है। अगर ये noun आपका, यस, अगर ये noun आपका सिंगुलर काउंटेबल noun है तो दोस्तों उसके लिए आप यहाँ पर सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करो। अगर ये आपका प्लूरल काउंटेबल noun है तो यहाँ पर आप प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करो। और अगर ये आपका अनकाउंटेबल noun है तो दोस्तों अनकाउंटेबल noun के साथ में आप सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हो। तो आओ देखते हैं साथियों, one tenth of five hundred students. अब देखो 500 स्टूडेंट्स, ये क्या है अभी प्लूरल है। यस, तो प्लूरल की वजह से सीधे आपको वर्क करना है, राइट। आपका सिंगुलर काउंटेबल noun है तो singular helping verb, plural countable noun है तो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब, तो प्लूरल काउंटेबल noun यहाँ पर है आपका, है ना स्टूडेंट्स। तो क्या आएगा दोस्तों यहाँ पर आपका वर यूज होगा। अगर इसको हम देखो मैथमेटिकली देखें तो भाई मान लीजिए इसी को अगर हम लिखते हैं यस वन बाई टेन, ऐसे ही तो है ना भाई, वन बाई टेन और फिर फाइव हंड्रेड, राइट। अगर हम इसको यहाँ देखते हैं तो कितने बच्चे बचे दोस्तों हमारे पास में, फिफ्टी बॉयज हो गए। यस, फिफ्टी स्टूडेंट्स आपके पास हैं। तो भाई अब फिफ्टी स्टूडेंट्स दोस्तों प्लूरल है या सिंगुलर है, तो बिल्कुल आपका प्लूरल है, राइट। तो इस तरीके से आपको करना है। One third of the work is are very important, right. अब सीधी सी चीज है भाई, इस noun को हमें देखना है। देखो ये तो आपका फ्रैक्शन रहा, यस फ्रैक्शन है ये, ये आपका भाई प्रेपोजिशन है, राइट, प्रेपोजिशन है। फिर ये जो कुछ भी ये noun आपका, अभी इस noun को हमें देखना है। noun वर्क, क्या आप वर्क को गिन सकते हैं? जी नहीं, यस वर्क को हम कभी भी गिन नहीं सकते, ये अनकाउंटेबल होता है, राइट। अनकाउंटेबल है तो भाई इज, यानी singular helping verb. One fourth of the book has have been read, right. अब one fourth of the book, yes one fourth of the book. अब ये बुक क्या है दोस्तों, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो भी क्या है, हैज यूज कीजिए, राइट। आगे हैं one tenth of the four hundred boys, भी प्लूरल है, प्लूरल है तो ये कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर, यस कीजिए। अगर आप इसको इस तरीके से भी करेंगे भी वन फोर्थ ठीक है, तो ये काटोगे तो दोस्तों वन फोर्थ ऑफ कितने, चालीस ही तो बॉयज बचे ना। यस, चालीस बॉयज बचे, तो भाई चालीस बॉयज हैं तो आपका क्या आएगा दोस्तों, वर ही तो आएगा। यस, वर ही तो यहाँ पर आएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। अब देखो मैं चीज़ें तो और भी इसके अंदर जोड़ना चाह रहा हूँ और मेरा मन भी कर रहा है, लेकिन वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। तो दोस्तों वो जो चीज़ें हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आप लोगों के लिए जरूर आएंगे, हमारा वादा है आपसे। तो मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए English platform by Ravi sir की सारी की सारी क्लासेस को चैनल की प्लेलिस्ट से देखिए। और दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में, रिश्तेदारों के साथ में, साथियों के साथ में इसको शेयर करो ताकि हमारा जो चैनल है वो ग्रो करे और हमारी जो ये मेहनत है। दोस्तों देखो कितनी गर्मी है, पसीना आया हुआ है बिल्कुल, ठीक है। इस गर्मी में ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ और तबीयत भी कई दिन से ख़राब चल रही थी, ठीक है, इसलिए मैं बीच में वीडियो अपलोड नहीं कर पाता हूँ। तो दोस्तों जो हमारी मेहनत है इसका परिणाम अच्छा होना चाहिए आप लोगों की भलाई के लिए, आप लोगों के एग्जाम के लिए, आप लोगों की सफलता के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, good night, love you all.